नमस्कार दोस्तों, सात फरवरी का ये वीडियो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि मेरा ऐसा मानना है कि हम बिल्कुल उस मुहाने पर खड़े हैं जहां पर इस लक्ष्मण रेखा के उस उस तरफ जो है एक कदम और उठाने के बाद पैराबॉलिक गेन्स दोबारा से शुरू होंगे। वो सौ दिनों का जो लल पीरियड था जो नवंबर से शुरू हुआ था वो फाइनली यहाँ पर खत्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। केवल एक हमें एक छोटा सा एक बिंदु चाहिए, एक डॉट चाहिए जो हमें सीधा बुल रन के अंदर लेके जाएगा और बड़े गेंस आने की संभावना यहाँ से बढ़ जाएगी। और साथ ही साथ शॉर्ट टर्म पैरामीटर को भी ध्यान में रख के चलेंगे। तो पूरी वीडियो देखिएगा। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है दोस्तों। ये वीडियो खास है, इसको प्लीज़ अंत तक देखिएगा। मैं हर वीडियो के लिए आपको गुजारिश नहीं करता हूँ, ये वीडियो बहुत ही खास है, तो अगर आपको पसंद आती है तो आप लाइक कीजिएगा। और डेफिनेटली यहाँ पर शाउट आउट बनता है हमारे फैमिली के दो नए मेंबर्स को। रशियन और पोर्टुगीज में चैनल अब लाइव है, तो अगर आप ये भाषा जानते हैं या किसी ऐसे व्यक्ति को जानते हैं जो ये भाषा समझता है, उनको इस चैनल को शेयर कीजिए और फैमिली को आगे बढ़ने में सहायता कीजिए। तो यहाँ पर फटाफट से शुरुआत में हम एज ऑलवेज डेली चार्ट को और फोर आवरली को समझने की कोशिश करेंगे। डेली चार्ट पर ये जो हमारा डिक्लाइनिंग वेज बन रहा था ये ब्रेक हुआ है। फोर आवरली पर हमारा ऑरेंज बॉक्स ब्रेक हुआ है। बहुत ही अच्छी खबर है, <coughs> बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है। बस हमें यहाँ पर एक छोटी सी दरकार है कि अगर इस फोर आवरली को डेफिनेटली अगर हम देखें यहाँ पर बुल जो हमारा पैटर्न बना था, बुल फ्लैग बना था, उसको तोड़ने के बाद ये जो हमारा फोर्टी टू थाउजेंड का जो क्लोजर है ये अगर डेली में भी हो जाए तो मैं थोड़ा सा लालची बन रहा हूँ, मुझे पता है थोड़ा सा ग्रीडी होना ज़रूरी है क्योंकि हम कंफर्मेशन चाहते हैं कि हमारा ऑरेंज बॉक्स जो है वो डे लेवल पर टूट गया है कि नहीं। दो फोर आवरली कैंडल जो हैं वो इस समय फोर्टी टू थाउजेंड के ऊपर क्लोज हुई हैं और ये जो करंट आज का डे चल रहा है ये हम कन्विंसिंगली फोर्टी टू थाउजेंड के ऊपर हैं। बस भगवान करे, अल्लाह करे, ऊपर वाला करे कि हम आज रात के एंड तक, रात को साढ़े पाँच बजे तक फोर्टी टू थाउजेंड इस ऑरेंज बॉक्स के ऊपर टिके रहें। तो मेरी तरफ से जो है क्लियरेंस है, थम्स अप है कि आप जो है अब आगे जो है बुल रैली एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और भी कई पैरामीटर हैं, आप जानते हैं हम एक फैक्टर से उत्साहित नहीं होते हैं। ऐसा नहीं कि हमने ऑरेंज बॉक्स तोड़ दिया तो हमें यहाँ पे जश्न मनाना शुरू कर देना चाहिए। डेफिनेटली लॉन्ग टर्म होल्डर्स को थोड़ा सा संयम रखने की जरूरत है, पर मैं ट्रेडर्स के लिए कह रहा हूँ कि ये ज़रूरी है कि आप एक बार पुष्टि कर लें कि हमने डे क्लोजर जो है वो फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर्स के ऊपर कर लिया है। हमने ये ट्रेंड लाइन भी साथ साथ बनाई थी डे डे चार्ट पर, डे इंटरवल पर ये डिक्लाइनिंग ट्रेंड लाइन जो थी उसके भी हम काफ़ी नीचे थे काफ़ी समय से, और इस समय डे कैंडल क्लोज करना उसके ऊपर भी ज़रूरी है। तो ये भी एक पुष्टि है। ये कोइंसिडेंटली ये डे लाइन की जो कैंडल है ये फोर्टी टू थाउजेंड पे exactly to the dot day पर भी और वीकली पर भी इसी स्तर पर आकर रुकी हुई है। तो हमारे लिए ना केवल आज रात को साढ़े पाँच बजे फोर्टी टू थाउजेंड टू हंड्रेड के ऊपर रहना ज़रूरी है, पर हम कोशिश करेंगे इस वीक के ख़त्म होने तक भी हम ये लेवल बरकरार रखें। तो मेरे विचार से दोस्तों जो मेरा पुराना जो सपना कहेंगे या मेरे जो बिलीफ है कि बिटकॉइन एक लाख डॉलर पर जाना चाहिए, कई सारे टेक्निकल प्रमाण कह रहे हैं कि ये लेवल बहुत क्रिटिकल है। यहाँ पर मैं आपको 50 डेज मूविंग एवरेज भी दिखा रहा हूँ। लाल लाइन जो ऊपर वाली वो 200 डेज है और जो पीली लाइन है ये 50 डेज मूविंग एवरेज है। अब हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि हम 50 डेज मूविंग एवरेज को तोड़ें।
हम ऑरेंज बॉक्स को तोड़ें, यानी कि डे लेवल पर हम 42,000 के ऊपर रहें। आज रात को साढ़े पाँच बजे इस बात की पुष्टि करनी बेहद ज़रूरी है। तो उस समय जो है हम ट्रेड लेना शुरू करेंगे। आप अपनी इच्छा के साथ हिसाब से, आप अपने रिस्क फैक्टर के हिसाब से ट्रेड लेना शुरू कर सकते हैं। अगर आप सोचते हैं कि मुझे फोमो हो रहा है, मैं आज रात तक वेट नहीं कर सकता, तो वो आपकी इच्छा है। हर किसी का अपना अपना जो है इंटरेस्ट होता है। और मैंने आपको एक चीज़ और बताई थी कल परसों की वीडियो में कि यहाँ पर जो हमारा डेथ क्रॉस बना था, डेथ क्रॉस के बाद अगर हम 50 डेज मूविंग एवरेज तोड़ते हैं, जैसा कि हमने एग्जैक्टली जुलाई 2021 के महीने में किया था, इस बार भी सेम ट्रेंड बन रहा है। हमने डेथ क्रॉस बनाया था 14 जनवरी को और इस समय आज 7 फरवरी को हम उस मुहाने पर हैं जब हमारा 50 डेज मूविंग एवरेज कभी भी टूट सकता है। इसलिए हमारा डेली डेली कैंडल क्लोजिंग पर 42,200, 42,300 के ऊपर रहना बहुत ज़रूरी है। सेम इतिहास दोहरा रहा है। आप लोगों जो चैनल से जुड़े हुए हैं जानते हैं जुलाई के बाद क्या हुआ था। आप सबने मुझे वाहवाही दी थी। यही टेक्निकल पैरामीटर्स दोबारा हो रहे हैं और टेक्निकल्स दोस्तों 99% सही होते हैं। आपको बिलीव करना बहुत ज़रूरी है उन पर, क्योंकि सारा खेल जो है, सारा गेम संयम का है और अगर आप संयम बरकरार रखते हैं तो डेफिनेटली आपको अच्छे गेन्स होने की इस मार्केट में काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। और हम हमेशा थ्री एक्स चेज़ करते हैं, हमें ना वन एक्स चाहिए ना टू एक्स चाहिए, हम यहाँ से थ्री एक्स गेन करते हैं। तो मेरा मानना है कि आप लोगों ने मेरी सलाह के बेसिस पर यदि आपने सोलाना नाइन्टी फोर डॉलर्स का लिया होगा, इस समय करीब एक सौ पंद्रह डॉलर्स का है, कुछ दिनों पहले मैं आपको सजेस्ट कर रहा था। इथेरियम अगर आपने बाईस सौ तेईस सौ डॉलर पर लिया है तो यहाँ से तीन गुना रिटर्न हमारे आने डेफिनेटली लाजमी है। मेरा मानना है इस बुल रन के रन के अंदर, जैसा मैं आपको शुरू से कहता आ रहा हूँ, इथेरियम जो है वो आठ हज़ार डॉलर पार करना चाहिए, सोलाना जो है वो तीन सौ साढ़े तीन सौ डॉलर पार करना चाहिए और वो डेफिनेटली करेगा। आ, बस यह है, हमें थोड़ा सा संयम रखने की ज़रूरत है। और आज का जो वो आखिरी पड़ाव है वो ये हमें दर्शाता है कि ये आखिरी संयम के क्षण हैं। डेफिनेटली वीकेंड पर S and P five hundred open हुआ है, फ्यूचर्स ओपन हुआ है, थोड़े से नेगेटिव में हुआ है, पर ये देखना होगा आज रात को साढ़े आठ बजे अगर S and P five hundred positive खुलता है तो जो वीकेंड के जो फ्यूचर्स के जो थोड़ा बहुत हल्का सा point zero seven percent decline हुआ था, जहाँ तक मैंने कल रात को चेक किया था, वो अगर ब्रेक हो जाता है, पॉजिटिव खुलता है, तो बिटकॉइन को डेफिनेटली एक बहुत अच्छा पुश मिलेगा कि वो 50 डेज मूविंग एवरेज भी अपना ब्रेक कर देगा। तो सारी निगाहें अब 50 डेज मूविंग एवरेज पर हैं, 42,200 पर हैं। पर मैं आपको लॉन्ग टर्म के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चार्ट दिखाई देना दिखाना दे, देना चाहता हूँ। इस हफ्ते का सबसे इंपॉर्टेंट चार्ट है, आप इसको दोबारा बार बार देखेंगे। क्या ये चार्ट है? Basically bitcoin supply held by short term holders, जिन लोगों ने छः महीने से कम रिसेंटली जो है बिटकॉइन का अकाउंट बनाया है, बिटकॉइन खरीदा है, ये उनका लेवल है। और जो नीचे आपको गोले दिखाई दे रहे हैं वो ऑल टाइम लोज हैं। तो अगर आप राइट, पहले आप लेफ्ट साइड लेफ्ट साइड पे देखिए, जब जब जो है बिटकॉइन शॉर्ट टर्म होल्डर्स की वैल्यू लोएस्ट जाती है उसके बाद बिटकॉइन पंप करता है। यहाँ पर मैं आपको कई उदाहरण के साथ दिखाऊंगा। यहाँ पर हुआ था करीब करीब 2014 में बिटकॉइन शॉर्ट टर्म होल्डर्स जो हैं वो न्यूनतम स्तर पर गए थे और उसके बाद एक ऑलमोस्ट 2-3 साल लंबा पैराबॉलिक रन चला था।
जहाँ पर बिटकॉइन ऑलमोस्ट देखें हम तो 700 डॉलर से सीधा 12,000 डॉलर पर जाके रुका था दो हज़ार सत्रह में, है ना। तो ये एक ट्रेंड हमें दिखाई दे रहा था। उसके बाद सब्सिक्वेंट ईयर्स में भी सेम हमें ट्रेंड दिखाई दिया है कि बिटकॉइन के जो शॉर्ट टर्म होल्डर्स हैं वो जब न्यूनतम स्तर पर चले जाते हैं, यानी कि टोटल वॉलेट्स की जो काउंट अगर हम देखें तो करीब तीन लाख का वॉलेट्स की काउंट है, तीन लाख से दो लाख साठ हज़ार जो वॉलेट काउंट है इस समय, जो जो न्यू वॉलेट्स हैं उनका काउंट इस समय न्यूनतम स्तर पर है। तो फंडामेंटल क्या है यहाँ पर? फंडामेंटल ये है कि जब शॉर्ट टर्म होल्डर्स न्यूनतम स्तर पर होते हैं, इसका मतलब बिग जायंट्स जो हैं वो बिटकॉइन को खरीद रहे हैं, लॉन्ग टर्म होल्डर्स खरीद रहे हैं, और लॉन्ग टर्म होल्डर्स का मतलब ये है कि वो बेचने की फिराक से नहीं होते हैं। यहाँ पर भी अगर आप देखें दो हज़ार ये जो टाइम है दो हज़ार चौदह पंद्रह का मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, दो हज़ार उन्नीस में भी सेम यही चीज़ हुई थी। तो बिटकॉइन के शॉर्ट टर्म होल्डर्स जब बाहर निकल जाते हैं मार्केट से तो वो तब एंटर करते हैं जब फोमो का टाइम आता है। यहाँ पर फोमो का टाइम कब आएगा? जब बिटकॉइन जो है पैंतालीस पचास हज़ार डॉलर पार करेगा, तेज़ी से एक बार दो तीन दिन पप आएंगे, तब शॉर्ट टर्म होल्डर्स आना वापस शुरू करेंगे। और उसके बाद लास्ट जो फेज़ आता है वो क्या आता है, जो ये ब्लू लाइन्स आपको दिखाई दे रही है, ब्लू कलर का जो फेज़ आता है वो बिटकॉइन का प्राइस का पीक होता है। वो ये दर्शाता है कि अब वेल जो है वो मैनिपुलेट करेंगी। क्यों? क्योंकि अगर आप बुल जो ब्लू लाइन्स को भी गौर करें तो वो तब टाइम आता है जब शॉर्ट टर्म होल्डर्स जो है पीक पर पहुंच जाते हैं। ये सबसे पहले 2013 में आप देखिए, ये तब पीक पर पहुंचा था जब बिटकॉइन का प्राइस जो है वो ब्लू लाइन अचीव करने लगा था। ये ब्लू लाइन जो है, ब्लू कलर ये डिकोड करता है कि अब जो है प्राइस ज़्यादा पंप हो चुका है, क्योंकि शॉर्ट टर्म लोगों के हाथ में ज़्यादा पैसा है, वो कभी भी वल्नरेबल होकर जो है बिकवाली कर सकते हैं, और जैसे ही वो आंकड़ा कम होता है बिटकॉइन का प्राइस भी जो है करेक्शन करना शुरू कर देता है। तो इस समय हम शॉर्ट टर्म होल्डर्स की पीक से कोसों दूर है, बिटकॉइन का प्राइस जो है वो अच्छा खासा बॉटम्ड है। तो हर चीज़ ये दिशा निर्देश दे रही है कि बिटकॉइन इस समय सेफ हैंड्स में है, जिसको डायमंड हैंड्स कहते हैं, सभी मोस्ट जो लोग हैं डायमंड हैंड्स वाले हैं। तो इस समय मार्केट में जो बेचने की जो सप्लाई है बिटकॉइन फॉर सेल, वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट दोस्तों ख़त्म होने की कगार पर है। तो यहाँ से हमें किसी भी क्षण, किसी भी पल, किसी भी दिन एक अच्छा खासा पंप मिल सकता है जो शॉर्ट टर्म होल्डर्स को पैनिक करेगा, फोमो करेगा, और वो फिर आके जो है पैंतालीस पचास हज़ार डॉलर पे खरीदेंगे। और इससे बड़ा प्रमाण क्या हो सकता है कि माइक्रो स्ट्रैटेजी ने फिर से चौरानवे मिलियन डॉलर्स के 1914 बिटकॉइन खरीद लिए हैं और टोटल स्टेक उनका ऑलमोस्ट 6 बिलियन का हो गया है। इस समय अगर माइक्रो स्ट्रैटेजी खरीद रही है दोस्तों, तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि इतनी बड़ी इंस्टीट्यूशन शॉर्ट टर्म के लिए तो खरीदेगी नहीं। Short term holders are out of the market, market is in safe hands, the bitcoin pumps are going to happen any time before people start panicking and saying अब मैं तो इसको पचास हज़ार डॉलर पे भी खरीदूंगा, क्योंकि हमने जो है बत्तीस हज़ार से लेकर अड़तीस हज़ार डॉलर के बीच में खरीदारी करी है, हम फोमो नहीं हुए, हमने अच्छे से डॉलर कॉस्ट एवरेज की। और यहाँ पर अगर आप लेट भी हैं तो भी अपना सारा पैसा आज मत डंप कीजिए, ऑलवेज डॉलर कॉस्ट एवरेज, आप ज़्यादा मिस नहीं करेंगे। ये आंख बंद करके कि रोहित शर्मा ने बोला कि पंप आने वाला है, आप बिल्कुल लॉन्ग तो बिल्कुल भी मत कीजिए टेन एक्स पे, ये जो है ये सारी स्ट्रैटेजी दोस्तों पेशेंस की है और डॉलर कॉस्ट एवरेज की है। अगर मेरे पास भी आज 10 लाख रुपए एक्स्ट्रा हो तो उसको मैं सारे 10 लाख आज नहीं लगाऊंगा। मेरा पुराना स्ट्रैटेजी आपको पता है, उसको 10 भाग में विभाजित करूंगा और आज केवल एक भाग डालूंगा, क्योंकि अगर बिटकोईन यहाँ से 45,000 जाता है तो मेरे पास ज़्यादा नुकसान नहीं है कि मैं बहुत ज़्यादा मिस कर गया। बट अगर बिटकोईन 37,000 पे जाता है तो मुझे एक अच्छी बार्गेन मिलेगी। तो पैसा गंवाना ज़्यादा क्रिटिकल है, पैसा ना गंवाना बजाय कि पैसा कमा कमाने के। तो हमें थोड़ा सा कंजर्वेटिव होकर यहाँ पे चलना है और 50 डेज मूविंग एवरेज जो है वो क्लोज होने का वेट करना है, क्रॉस होने का वेट करना है और वीडियो को लाइक करना है, अपना सपोर्ट देना है, कमेंट करके बताना है आपको और क्या जानने की इच्छा है। अब हम जो वीडियो की फ्रीक्वेंसी यहाँ पर बढ़ाने की कोशिश करेंगे, आपके लिए ऑल्ट कॉइन्स भी ज़्यादा से ज़्यादा लाने की कोशिश करेंगे ताकि आप अपना पोर्टफोलियो स्ट्रक्चर कर सकें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।